आप देख ले ना पांच से कोबरा हो जाएं दो तीन अजगर हो जाएं मैं अपनी तरब से सारा सिस्टम वही बना के लाओंगा मैं जैसा फॉरन मिले के जाता हूं बच्छे खुश होने चाहिए आरे आप आपको कहने की जिरूद में पड़े बिग बोस ओडिडी टू विनर और फेमस यूटुबर एलिश यादव इन दिनों मुस्किलों में है साब जैर मामले में दो ऐसे ओडियो कलिप प्लिप्स के हाथ लगे हैं जो एलिश यादव की मुस्किलों को बढ़ा सकते हैं ओडियो कलिप्स में गिराफतार आरोपी राहूली यादव प्याफे कारेकरता को बता रहा है कि कैसे अलिश यादव की पार्टियों में जैर लाया जाता है अब आप इस ओडियो को सुनिए प्रोग्राम करने वाले लड़के चोड़िया आया था मैं वीडियों नहीं बना पाए था कुछ वीडियों भीज तो रृटी लेगे आपके पास अब हम परोग्राम की तो आप यह दिकत ही मतलो मैं यह बता रहा हूं मतलब इस टाइप का प्रोग्राम मेरे से उपर कोई कर कोई दिक्कत नहीं आप थोड़ा सा अंदर यह देख लेना कि कोई स्टेज टाइप थोड़ा सा मारा हो जाए तो अपना मापे बैठ के हम अपना वो प्रोग्राम कर लेंगे और माइक वगएर का सिस्टम हो जाए बोल के रखना मैनेजर से करा दे तो भी साथ बंदू की टीम में उनके लिए थोड़ा नहीं मैं एडर्स देख लेता हूं अपने कुन सा लिखा है आना वो मैंने देखा हुआ आई यह होसी आरपूर के बास हमें करता रहता हूं प्रोग्राम में पर अच्छा बस तो फिर आपको तो पता ही होगा हाँ मुझे पता है सारे देखा हुआ प्रोग्राम ऐसा होना चीए फिर आगे भी लोगों को ना देखेंगे तभी कराएंगे लोग भाई साफ आप यूटूब बगारा पेने मेरे नाम से देखो के सारा कुछ निकली आएगा अच्छा अब मैं तो बार विदेश तक जाता हूं फौरन अच्छा अच्छा बाग प्रोग्राम अच्छा होगा ना तो आप नास्ता बगएरा कुछ ऐसा ही करा देना स्टार वगएरा और खाने का तो आप नो बजे तक का डाल दिया मैंने टाइम तो वही मत्तल साड़े चार पांट वे तक मोचों तब ही तो पाई कि तैयारी चलो एक गंटा पहले आजाओंगा तो आपको जूरूत नहीं है मेरा काम है मैं आज से नहीं 15 साल से कर रहा हूं आप भी है काओगे हाँ मैंने कोई प्रोग्राम कराया तो किसी बंदे से में मेरा कॉंटक्ट हुआ ठीक है ठीक है ठीक है क्योंकि मैं तो करता ही इसी लेवल के काम हो ठीक है तो भाई वह अजगर देख लेना अगर हो जाए ना मैं हाँ मैं मैंने फॉन कर दिया अपने सरकल में पांच शे वराइटी मुझे म ठीक है तो आप देख लेना पांच से कोबरा हो जाएं दो तीन अजगर हो जाएं मतलब मैं मैं अपनी तरब से सारा सिस्टम वही बना के लाँगा मैं जैसा फॉरन मिले के जाता हूं अरे आप आपको कहने की जिरूद नहीं पड़ेगी चलो